दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग एक इंडियन ऑथर अरुंधति रॉय की लाइफ को डिस्कस करेंगे, जो कि फेमस है गॉड ऑफ स्मॉल थिंग्स के लिए। ये नोवेल एक फिक्शन है जिसको साल उन्नीस सौ सत्तानवे में मैन बुकर प्राइज मिला था। इनका पूरा नाम है सुजाना अरुंधति रॉय। इनका जन्म हुआ था 24 नवंबर 1961 में शिलोंग, आसाम में, जो कि आज के टाइम पर मेघालय है। राइटर होने के साथ साथ ये एक पॉलिटिकल एक्टिविस्ट भी हैं और ह्यूमन राइट्स में भी इन्वॉल्व हैं। सबसे पहले इनको अपनी लाइफ में सबसे मेजर अवार्ड मिला था national film award best screenplay writing के लिए 1988 में। फिर मिला 1997 में मैन बुकर प्राइज, जो कि सबसे बड़ा अवार्ड था इनके लिए। 2004 में इनको सिडनी पीस प्राइज मिला था और फिर से 2004 में इनको ऑरवेल अवार्ड मिला था और अभी 2011 में इनको नॉर्मन मेलर प्राइज मिला था। इनकी मदर तो एक क्रिश्चियन थी और इनके फादर बंगाली हिंदू। इनकी मदर तो वुमेन राइट्स में एक्टिविस्ट थी और इनके फादर टी प्लांटेशन मैनेजर थे कलकत्ता में, और उन दोनों के डिवोर्स के बाद में ये अपनी मदर के साथ में रही केरला में। दोस्तों, इनके अगर एक्सपीरियंस की बात की जाए तो इन्होंने अलग-अलग फील्ड्स में ट्राई किया है। इन्होंने आर्किटेक्चर पढ़ी है, एरोबिक्स क्लासेस ली है, स्क्रीन प्ले राइटिंग की है, मूवी के अंदर रोल भी किया है और फाइनली जब इन्होंने राइटिंग की, जब इन्होंने गॉड ऑफ स्मॉल थिंग्स को लिखा, तब जाकर इनको सक्सेस हाथ लगी। इस एक नोवेल ने इनको स्टार बना दिया। इनके हस्बैंड एक मूवी मेकर थे जिनका नाम था प्रदीप कृष्ण और उन्हीं के लिए इन्होंने स्क्रीन प्ले राइटिंग की। उन्होंने मूवी को डायरेक्ट किया और उन्हीं में से एक राइटिंग इन्होंने की थी Annie gives it those ones, जिसके लिए 1988 में इनको बेस्ट स्क्रीन प्ले राइटिंग के लिए फिल्म अवार्ड मिला। दोस्तों, एक फिल्म मेकर हैं शेखर कुलभूषण कपूर, जिन्होंने फूलन देवी के ऊपर, जिनका नाम आप में से काफी लोगों ने सुन रखा होगा, फूलन देवी के ऊपर एक बैंडिट क्वीन नाम से मूवी बनाई थी। उस मूवी को अरुंधति रॉय ने यह कहकर क्रिटिसाइज किया कि एक औरत के रेप को इस तरह से एक फिल्म के अंदर दिखाना कहां तक सही है, और यहां से अरुंधति रॉय को अटेंशन मिलना शुरू हुई। फिर 1992 में ये लिखना शुरू करती है अपनी first novel the God of small things, जिसको ये 1996 में कंप्लीट करती है। 1992 से 1996 यानी 4 साल इन्होंने लिखा, क्योंकि काफ़ी हद तक अपनी लाइफ के ऑटोबायोग्राफिकल एलिमेंट्स को इस बुक में इन्होंने शामिल किया, जो कि इन्होंने अपने चाइल्डहुड के टाइम पर एक्सपीरियंस किए थे। और फिर जब ये नोवेल पब्लिक के सामने आई तो इनको इंटरनेशनल फेम मिल गई। 1997 में मिलता है इनको इतना गजब का फिक्शन लिखने के लिए मैन बुकर प्राइज, और उस साल famous journal the New York Times ने इसको नोटेबल वर्क्स में शामिल किया था। और कॉमर्शियल सक्सेस तो पूछो मत, ये बुक बेस्ट सेलर बन गई, यानी अरुंधति रॉय की चांदी चांदी हो गई। हाफ मिलियन पाउंड्स इनको एडवांस में मिल गए थे। मई में ये बुक पब्लिश हुई और जून तक 18 कंट्रीज तक फेमस हो गई थी। सारी कंट्रीज में सारे न्यूज़पेपर्स इसकी सराहना कर रहे थे, लेकिन इंडिया में इसको क्रिटिसिज्म झेलना पड़ा इसके सेक्सुअल कंटेंट की वजह से। फिर 2017 में इन्होंने एक बुक लिखी, the ministry of utmost happiness. अब सवाल ये आता है कि अरुंधति रॉय ने गॉड ऑफ स्मॉल थिंग्स और कुछ ही चुनिंदा वर्क्स लिखे हैं जिनके नाम हमको पता है। इतने कम वर्क्स क्यों लिखे इन्होंने? क्योंकि दोस्तों ये एक राइटर होने के साथ साथ पॉलिटिकल एक्टिविस्ट भी हैं। ये साथ के साथ नॉन फिक्शन भी लिखती है, यानी कि एसेज वगैरह, यानी सोशल कॉजेज पे। एक चीज़ और जो थोड़ा सा हमारे व्यूअर्स को हर्ट कर सकती है, 2008 में इन्होंने द टाइम्स ऑफ इंडिया को एक इंटरव्यू दिया था जिसमें इन्होंने कहा कि ये कश्मीर की इंडिपेंडेंस को सपोर्ट करती हैं, जिस पर इनको कांग्रेस और बीजेपी दोनों का क्रिटिसिज्म झेलना पड़ा। इसके अलावा अरुंधति रॉय ने एक कैंपेन किया था, एक एक्टिविस्ट हैं मेधा पाटकर, उनके साथ में नर्मदा डैम प्रोजेक्ट के ऊपर। इनका कहना था कि ये डैम हाफ मिलियन लोगों को डिस्प्लेस कर देगा। और इसके अलावा इन्होंने अपने बुकर प्राइज की मनी को नर्मदा बचाओ आंदोलन के लिए डोनेट कर दिया था। इसके अलावा ये बहुत सारी पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व थी, जैसे 2001 इंडियन पार्लियामेंट अटैक पे इन्होंने क्वेश्चन किया था, 2008 मुंबई अटैक्स, अन्ना हजारे के एंटी करप्शन कैंपेन को क्रिटिसाइज करना और भी बहुत सारी चीज़ें। ये एक छोटी सी वीडियो थी अरुंधति रॉय की लाइफ पर। उम्मीद करता हूँ ये आपके लिए हेल्पफुल होगी दोस्तों। आज की इस वीडियो में बस इतना ही।